तो वेलकम दोस्तों एक और सांदार वीडियो में तो जैसा कि आपको पता है कि अपनी सर्वाइव सीरीज को स्टार्ट के वे बहुत टाइम हो चुका है हमने इसमें अपने लिए कार्सल एंड थोड़े बहुत बिल्स बनाए बट गाइस अभी तक हमने अपने आर्मर को अप गईस तो अब मैं रेड़ी हूं जौंबी से फाइट करने के लिए काई मן दूने जाने लिए मैंने जुरुद का सारा समान ले लिया हैं तो अब चलते हैं कार्सल से थोड़ा दूर माइनिंग करने कार्सल से दूर इस लिए क्युकि हमारे कार्सल के आज-पास को एक भी व केव नहीं है तो मात चुकर अपने कारसल के सामने वाले इलेंड पर यहाँ पर बर दून्ड ती है ताकि हमें उसमें डायमिनन मिल पाइड़ तो गैज यहाँ पर केव तो हैं और यह रही इसमें देखते हैं यहाँ पर लेकिन यह भी चोटीजी यह यहाँ पर जो कि सुरू होने से पहले ही खतम हो जाती है तो गाइज इन के उसको छोड़कर अब नीचे डिक करना स्टार्ट करते हैं तो यहांपर नीचे पानी दिख रहा है मतलब है यहांपर एक जल्दी से गाइज यहाँ पर तो आते ही हमारा धमाकेदार स्वागत हो चुका है किरिपर के दुवरा तो सबसे पहले यहाँ पर टोर्ज लगा देते हैं ताकि और जोंबी ना आए ओकी गाइज तो मैंने यहाँ पर चारों तरफ देख लिया है और यहाँ पर हम डाइमंड माइनिंग करने आए थे वैसे तो बट यहाँ पर आपको आरें तक नहीं मिलेगा और यहाँ पर एक के नीचे जा रही है देखते हैं यहाँ पर यह कितनी जाती है बट यह भी यहाँ पर बंद हो चुकी है तो यहाँ से अब नीचे डिक करना स्टार्ट करते हैं ओके गाइस तो यहाँ पर डिक करते करते हमें यहाँ पर एक सुरंग सी मिली है और यहाँ पर गाइस हमें मान साफ मिल चुकी है पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ पर आसपास जोंबी तो नहीं है थोड़ी वह टोर्स लगा देते हैं एंड गाइस मुझे पता है यहां पर हमें डाइमन मिली जाएंगे यह पूरी भूल-भूल याशी है बट फिर भी यहां पर थोड़ी ढूंडा-डांडी करते हैं देखते हैं आस-पास क्या है इसमें चेस्ट में मिलती है तो यह पता नहीं थोड़ा-बूत कच्रा था तो अब यहां पर थोड़ी ओर ढूंडा-डांडी करते हैं देखते हैं यहां पर कितने चेस्ट हैं तो गूमते-गूमते बहुत देर हो चुकी है बट यहां पर तो इतना ज्यादा कुछ खास मिला नहीं और मुझे लगता भी न चलते हैं अपने कार्सल की तरफ हम आपस आच चुक है अपने कार्सल में यहां पर इस चेस्ट में रखवा देते हैं जो भी हमें उस चेस्ट से मिला यह वही चेस्ट है ओके गाइस तो हमारा यह माइनिंग का प्लान दूसरे आलेंड पर जाने वाला तो यह तो फेल हो मुझे से पहले मुझे एक सी क्रिक का बता चला है जो कि डाइमंड माइनिंग करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कोई इलीगल नहीं है हां तुम गलत सोच रहो कर भी तो जब से हमारा 1.20 माइनक्राफ्ट का अपडेट आया है तब से यह सेट कर दिया गया है कि हमें डाइमंड माइनस 58 वाई लेवल पर ही मिलेंगे या उससे थोड़े से उपर मिल सकते हैं तो जब मैं ने गूगल पर यह सर्च किया कि मुझे डाइमंड कहां पर मिल सकते हैं कहां पर माइनिंग करनी चाहिए तो मुझे यह पता चला तो मैंने सोचा आपको भी बता देना सब्सक्राइब अगर आप भी माइनिंग करते हो डाइमंड की तो बाते बहुत हो चुकी है आप चलते हैं माइनस 58 लेवल पर तो यहां से हम स्टार्ट करते हैं तो चलो गाइस मुझे माइनिंग करते हुए एक घंटे से भी जादा हो चुका है अब यह तक मुझे एक भी नहीं मिल आप क्या करें ऑगे तो गाइस अब हमारे पास सिर्फ एक रस्ता है कि हम फिर यहां से स्टार्ट करते हैं कि all right guys finally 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 हमारे इस वर्ल्ड का हमारे इस सीरीज का हमें पहले डायमlez देखने को मिल चुकَ है यहां पर ठोड़े बहुत और वह हो सकते हैं देखो यह यहां-पर हैं लुके हुए ओके गाइस तो यहां पर हमें treatment करते हैं नहीं कलेक्ट करते हैं गलेस तो हमें यहां से पूरे पांच डायमंड मिल चुके हैं यहाँ पर एक दो और लुके हुए देखो यह अब दीके हैं यहाँ पर तो इन्हें भी कलेक्ट कर लेते हैं ओल्राइट गाइस तो यहां से हमें पूरे एट डायमंड मिल चुके हैं इसके बाद मुझे गाइस और डायमंड मिले एंड मैंने और कलेक्ट किया और यह थोड़े इतने जल्दी नहीं मिल रहे थे बहुत जादा टाइम लग रहा था बैट मैं आपको जल्दी जल्दी बता करना हो एंड वीडियो अब आगे एंजोई करो वीडियो में चलते हैं ओल्राइट गाइस तो अब तक मेल पास अपने डायमंड आर्मर के लिए इनफ डायमंड हो चुकी हैं लेकिन मैं भी सोच रहा हूं कि थोड़े बहुत और डायमंड माइन कर लें ताकि बाद में आमे वेसे भी पिकेक्स बनानी है एंड फिर एंचाइंटिंग टेबल भी बनानी है तो उसके लिए थोड़ा डायमंड ओर माइनिंग कर लें ओके गाइस तो मैंने इस जर्नी में डायमंड माइनिंग में लगबग 10 पिकेक्स अपनी आयरें की फूक दिये मतलब कि तोड़ दिय करके दस से भी जादा है मुझे याद नहीं है यहां पर अब एक और पीकेक्स तोड़ दिया है तो अब मुझे और माइन नहीं करना भाई जितना है बहुत है अपना डाइमंड करते हैं फिर माइनिंग कर लेंगे तो मैं यहां पर वापस आई रहा था लेकिन गैस वोट क्लेक कर लेते हैं अपनी डाइमंड की पिकेक्स का तो जुगाड हो गया ओकी गैस तो बाकी की डाइमंड मेरे पड़े हैं इस चेस्ट में देखो यह रहे और अब इन्हें कलेक्ट करके ऊपर चलते हैं यह मतलब कि अपने कार्सल के पास कार्सल में और वहां पर अपना ड फाइनली अपना डाइमंड आर्मर और एक पिकेक्स दन और आज का टास्क भी एंड यह वीडियो भी यहां पर खतम होती है तो थैंक्स फोर वॉचिंग भाईज एंड भाई आज का टास्क खतम हुआ अब मैं मैं मिलूंग आपको एक और नहीं वीडियो में तब तक के लि आइनली वीडियो भी यहां इंड यहां आज आज में का टास्क इंड यहां स्वार के लो बाहँ सिंस से अवड़ बागियो खतास्क प्राइम्योंग के लिए?